Hey guys, welcome back to the channel. दोस्तों, आज इस video में हम मार्च 2023 की 25 सबसे कम बिकने वाली कारों का सेल्स फिगर देखेंगे। सो video काफ़ी अच्छा होने वाला है, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और हाँ दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, जिससे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंचे। दोस्तों, पहले हम बात कर लेते हैं इस लिस्ट के ट्वेंटी फिफ्थ पच्चीसवें पोजीशन की। तो पच्चीसवें पोजीशन पर है स्कोडा स्लाविया। स्लाविया की 1574 1574 यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर 41% कम हुआ है मार्च 2022 के कंपैरिजन में। ट्वेंटी फोर्थ चौबीसवें पोजीशन पर है रेनो काइगर। काइगर की 1568 1568 यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर 37% कम हुआ है मार्च 2022 की तुलना में। तेईसवें पोजीशन पर है रेनो क्विड। क्विड की 1283 1283 यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर 48 48% कम हुआ है। आगे बढ़े, बात कर लेते हैं बाईसवें पोजीशन की। तो बाईसवें पोजीशन पर है एम जी एस्टर। एस्टर की 1151 1151 यूनिट बिकी हैं। इक्कीसवें पोजीशन पर है सिट्रोएन सी थ्री। इसकी 1075 1075 यूनिट बिकी हैं मार्च 2023 में। और इसकी इलेक्ट्रिक वर्जन ई सी थ्री का सेल्स फिगर 888 888 यूनिट रहा है मार्च 2023 यानी पिछले महीने में। आगे बढ़ें, अब बात कर लेते हैं
उन्नीसवें पोजीशन की। तो उन्नीसवें पोजीशन पर है
हुंडई टूसॉन। टूसॉन की 581
पाँच सौ इक्यासी यूनिट बिकी हैं।
मार्च 2023 में। अठारहवें पोजीशन पर है एम जी की Z S E V. Z S E V की 548 548 यूनिट बिकी हैं लास्ट मंथ में। सत्रहवें पोजीशन पर है महिंद्रा मराजो। मराजो की 490 490 यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर हालांकि 76 76% ज़्यादा हुआ है क्योंकि इसका सेल्स फिगर मार्च 2022 में ओनली 279 यूनिट था। सोलहवें पोजीशन पर है स्कोडा कोडियाक। कोडियाक की 416
चार सौ सोलह यूनिट बिकी हैं।
इसका भी सेल्स फिगर 233% ज़्यादा हुआ है। पंद्रहवें पोजीशन पर है इस लिस्ट में जीप कंपस। कंपस की 395 395 यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर 69 69% कम हुआ है कंपेयर टू मार्च 2022। और चलिए आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं चौदहवें पोजीशन की। तो चौदहवें पोजीशन पर है मारुति सुजुकी सियाज। सियाज की ओनली 300 यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर 84 84% कम हुआ है मार्च 2022 के कंपैरिजन में।
अब बात कर लेते हैं तेरहवें पोजीशन की, तो तेरहवें पोजीशन पर है जीप मेरिडियन। जीप मेरिडियन की 285, दो सौ पचासी यूनिट बिकी हैं। बारहवें पोजीशन पर है एम जी ग्लॉस्टर। ग्लॉस्टर की 247, दो सौ सैंतालीस यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर मार्च 2022 के कंपैरिजन में 63, तिरसठ परसेंट ज़्यादा हुआ है। ग्यारहवें पोजीशन की बात करें तो ग्यारहवें पोजीशन पर है टोयोटा वेलफायर। वेलफायर की 239, दो सौ उनतालीस यूनिट बिकी हैं। दसवें पोजीशन पर भी टोयोटा की ही हाइलक्स है। हाइलक्स की 223, दो सौ तेईस यूनिट बिकी हैं लास्ट मंथ मार्च 2023 में। नाइन्थ पोजीशन पर है किया कार्निवाल। कार्निवाल की 168, एक सौ अड़सठ यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर 49% कम हुआ है। एट्थ पोजीशन की बात करें तो एट्थ पोजीशन पर है फोक्सवैगन टिगुआन। टिगुआन की 132, एक सौ बत्तीस यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर हालांकि 326, तीन सौ छब्बीस परसेंट ज़्यादा हुआ है। और सेवन्थ पोजीशन पर है स्कोडा सुपर्ब। सुपर्ब की 104, एक सौ चार यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर 42% कम हुआ है। सिक्स्थ पोजीशन पर है टोयोटा कामरी। कामरी की 98, अट्ठानवे यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर 18% कम हुआ है। आगे बढ़ें, बात कर लेते हैं फिफ्थ पोजीशन की, तो फिफ्थ पोजीशन पर है टोयोटा एल सी थ्री हंड्रेड। इसका सेल्स फिगर 88, अट्ठासी यूनिट रहा है। फोर्थ पोजीशन पर है स्कोडा ऑक्टाविया। ऑक्टाविया की 86, छियासी यूनिट बिकी हैं और ये लास्ट मंथ 2023 में फोर्थ पोजीशन पर है लीस्ट सेलिंग में। थर्ड पोजीशन पर है C five Aircross. C five Aircross की 52, बावन यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर मार्च 2022 में भी 52, बावन यूनिट ही था। इसके बाद सेकंड पोजीशन पर है हुंडई की आयोनिक फाइव। आयोनिक फाइव की 21, इक्कीस यूनिट बिकी हैं। इसका हम ईयर ऑन ईयर कंपैरिजन नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये मार्च 2022 में इंडिया में लॉन्च नहीं हुई थी। बात कर लेते हैं फर्स्ट पोजीशन की, तो लीस्ट सेलिंग लिस्ट के फर्स्ट पोजीशन पर है होंडा W R B. W R B की थ्री, ओनली तीन यूनिट बिकी हैं मार्च 2023 में, जबकि इसका सेल्स फिगर दोस्तों मार्च 2022 में 251 यूनिट था। मतलब ये इंडिया में अब ख़त्म हो चुकी है। तो दोस्तों यही हैं 25 सबसे कम बिकने वाली मार्च 2023 की कारें जिनको बमुश्किल कोई पूछना चाहता है। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और हाँ दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, जिससे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंचे। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों का दिन शुभ हो। Thank you for watching.